अस्सलाम वालेकुम। इनोवेशन किसी भी कंट्री के लिए बहुत अहम है। दुनिया में जो आप देखते हैं जितने भी कंट्रीज़ जो हैं वो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या जिन्हें हम तरक्की याफ्ता ममालिक कहते हैं, उनकी जो बेसिस है वो नॉलेज बेस्ड इकानमी पे है और knowledge based economy is actually innovation है। I was going through the Global Innovation Index report जो कि अभी रिसेंटली रिलीज़ हुई है सेकेंड सितंबर को, जिसमें 131 इकानमीज़ को यानी दुनिया के 131 ममालिक को मुख्तलिफ़ हवालों से परखा गया है कि उनकी स्पेंडिंग कितनी है, रिसर्च के लिए उनका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, उनका एजुकेशन का कैसा है, बिज़नेस सोफिस्टिकेशन कैसी है और बहुत सारे पैरामीटर्स, मोर देन 50 पैरामीटर्स को जज किया जाता है और उसके बेसिस पे जो दुनिया है की कंट्रीज़ हैं उनको रैंक किया जाता है। तो उसमें पाकिस्तान की रैंकिंग जो इस साल आई है वो है 107 अमंग 131 कंट्रीज़, यानी हम 107वें नंबर पे हैं 131 ममालिक में, जो कि बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं है। लास्ट ईयर जो 2019 की पाकिस्तान की रैंकिंग थी that was at 105 position और अब वो दो दर्जे मज़ीद डिक्लाइन का शिकार हुई है और हम 107 नंबर पे हैं। देखिए, इनोवेशन पाकिस्तान के लिए बड़ा ज़रूरी है। सोशल इनोवेशन भी यहाँ पे ज़रूरी है, साइंटिफिक इनोवेशन भी यहाँ पे ज़रूरी है। और इस रिपोर्ट से हमें क्या मिलता है? इस रिपोर्ट से हमें मिलता ये है कि हमारे सिस्टम की स्ट्रेंथ्स क्या हैं, हमारे सिस्टम की वीकनेसेस क्या हैं, हम इन वीकनेसेस को कैसे दूर कर सकते हैं और अपनी स्ट्रेंथ्स को कैसे मज़ीद हम स्ट्रेंथन कर सकते हैं। तो इसको जो पॉलिसी मेकर्स हैं they should go through it और ये बड़ा अच्छा है उनके लिए कि उनकी अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी कि हमें किन सेक्टर्स में ज़्यादा फोकस करना चाहिए और अपनी इकानमी को बेहतर करना चाहिए। यहाँ पे मैं ख़ास तौर पे बात करूँगा कुछ कंट्रीज़ की विच हैज़ इम्प्रूव्ड रिसेंटली, और बाकी कंट्रीज़ से मैं कंपैरिजन तो नहीं करूँगा। मैं एशियन कंट्रीज़ का आपको पहले बताता चलूँ कि एशियन कंट्रीज़ में टॉप टेन की जो इकानमीज़ हैं और टॉप टेन जो इनोवेटिव इकानमीज़ हैं दुनिया में, उसमें दो एशियन कंट्रीज़ हैं। उसमें एक कोरिया है और दूसरा सिंगापुर है। सिंगापुर जो है, मैं बहुत सारे फोरम्स पे उसकी मिसाल देता हूँ कि किस तरह से that country is actually focusing on innovation and there is lot of innovation is going on in Korea. China जो है that is also one of the leading player player in the world. उसकी जो रैंकिंग है वो फोर्टीनथ नंबर पे और वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से इम्प्रूव होती जा रही है, यानी ये नंबर जो है वो बहुत पीछे था, अब बहुत तेज़ी से वो आगे आ रहे हैं और मज़ीद उनकी जो इनोवेशन है वो बेहतर होगी, उनकी रैंकिंग जो है वो बेहतर होगी। इसके अलावा जो कंट्रीज़ बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं एशियन कंट्रीज़ में, आ, उसमें अगर हम मिसाल दें तो उसमें डेवलपिंग कंट्रीज़ की अगर मिसाल दें तो उसमें जो है वियतनाम है, फ़िलिपाइंस है और इंडिया है। इन कंट्रीज़ ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, इनकी रैंकिंग बहुत ज़्यादा बेहतर हुई है।
और मज़ीद उस पर यानी अगर ग्राफ देखें तो उनकी रैंकिंग बेहतर होते जा रही। ख़ास तौर पे फ़िलिपाइंस का इस वक्त जो नंबर है that is fifty और इंडिया का जो नंबर है that is forty eight यानी इंडिया हमसे इनोवेशन में बहुत बेहतर है कि उनका टॉप फिफ्टी कंट्रीज़ में अब नंबर आता है, जबकि हम सौ ममालिक के बाद आते हैं। देर इज़ ग्रेट नीड कि पाकिस्तान जो है उसमें इम्प्रूव करे। इसके अलावा जो इस रिपोर्ट की ख़ास बात है that is innovation clusters कि ऐसे क्लस्टर्स बने हुए हैं पूरी दुनिया में जो कि इनोवेशन को फैसिलिटेट करते हैं। कंपनीज़ हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जो मिल के काम करते हैं और इनोवेशन को फोस्टर करते हैं। तो उसमें ख़ास तौर पे अमेरिकन जो क्लस्टर्स हैं उनका नंबर बहुत ज़्यादा है। अगर हम टॉप हंड्रेड क्लस्टर्स की बात करें तो उसमें ट्वेंटी फाइव क्लस्टर्स सिर्फ अमेरिका में ही हैं, जबकि सेवनटीन क्लस्टर्स जो हैं वो चाइना में हैं। यानी दुनिया में तकरीबन आधे क्लस्टर्स जो हैं इनोवेशन के वो अमेरिका में और चाइना में है। तो इस तरह से चाइना और अमेरिका जो है they are working very hard to promote innovation in the world. अब हम बात करते हैं कि कोविड की वजह से क्या सूरत हाल पैदा हुई है। तो कोविड से पहले जो सिचुएशन थी वो काफ़ी बेहतर हो रही थी। जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की स्पेंडिंग थी वर्ल्ड ओवर एवरेज वो फाइव से ज़्यादा हो चुकी थी, यानी there is there was lot of spending on research and development all over the world और इकानमीज़ दुनिया की they are they are thinking कि हमें इस पर बहुत ज़्यादा स्पेंडिंग करनी चाहिए जिससे इनोवेशन ड्राइव हो रही थी। वो जो है कोविड की वजह से सिचुएशन थोड़ी ख़राब हुई है और वो स्पेंडिंग जो है वो कम होती जा रही है, जिससे कंपनीज़ जो हैं वो सफ़र करेंगी, इकानमीज़ जिससे सफ़र करेंगी। और ख़ास तौर पे अगर हम बात करें स्टार्टअप्स की और स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज़ की, अभी रिसेंटली मैं एक मीटिंग में था वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की भी, तो उसमें भी यही डिस्कशन थी कि सबसे ज़्यादा जो सेक्टर मुतासर हुए हैं वो बड़ी कंपनीज़ नहीं हैं बल्कि स्टार्टअप्स हैं और स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज और स्पेशली स्मॉल एंटरप्राइजेज़ जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं। दुनिया में भी अभी इस रिपोर्ट में भी ये चीज़ सामने आई है कि कोविड की वजह से जो स्मॉल एंटरप्राइजेज़ हैं वो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। और पाकिस्तान जैसे कंट्री में जहाँ पे अब ज़्यादा फोकस है कि हम नए बिजनेस शुरू करें, इनोवेशन करें, स्मॉल एंटरप्राइजेज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र हो रहे हैं। और कुछ अभी जो प्रोजेक्ट सामने हैं जैसे कामयाब नौजवान है जिसे गवर्नमेंट फैसिलिटेट करना चाह रही है अब यंगस्टर्स को कि वो आगे बढ़ें और इकानमी को बेहतर करें। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान की रैंकिंग ख़ासी अच्छी नहीं है। मैं पिछले तकरीबन दस सालों से फॉलो कर रहा हूँ रिपोर्ट को और हर साल देखता हूँ, मुख्तलिफ़ फोरम्स पे भी बात करता हूँ कि पाकिस्तान जो है हमेशा से ही हम जो है कभी 110 नंबर पे, कभी 112, कभी 114, कभी 116, इस तरह से हम रहते हैं। यानी हम 100 कंट्रीज़ के बाद हमारा नंबर आता है। इनोवेशन जो है बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर पे यहाँ पे मैं बताता चलूँ कि मोर देन फिफ्टी परसेंट जो इनोवेशंस होती है वो यूनिवर्सिटीज़ और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में होती है। तो there is need in Pakistan कि हम अपनी यूनिवर्सिटीज़ और हम अपने इंस्टीट्यूट्स में इनोवेशन को प्रमोट करें। किस तरह से प्रमोट करें, इस पर बहुत सारे लंबी लंबी डिस्कशंस हो सकती है। I had discussion with my team had the discussion जो है हमने सबने मिल के डिस्कशन की, वाइस चांसलर मुख्तलिफ और फोरम्स पे बहुत ज़्यादा इस पर डिस्कशन की है। So it's a long discussion. In short, we have to promote innovation, we have to work on the problems of Pakistan, we have to work on the problems of the world. और इस तरह से अगर हम इन प्रॉब्लम्स पे काम करते हैं, we can bring the solutions. और इस पे हमें uh, जो है अगर हमने पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, हमने इन चैलेंजेस को मीट करना है, तो उसके लिए हमें we have to foster the innovation in Pakistan. तो उसमें National Academy of Young Scientist through इस Research and Innovation Club we are working very hard in our capacity. हम बहुत ज़्यादा लेवल पे तो नहीं काम कर रहे, लेकिन जितना हमसे हो सकता है we are trying in our capacity to promote innovation in Pakistan. हमारी टीम का हिस्सा बनिए, हम जो कोशिश कर रही हैं उसमें आप शामिल हों, बाकी जितने भी एफ़र्ट्स हो रही हैं आप उसका हिस्सा बने, so that we can work together. हम सब जो है लोग मिल के काम करें to promote innovation in Pakistan. And there is also great need in Pakistan कि हमारी इंडस्ट्री जो है they should come forward, they should join hand with academia और they should open up with for each other कि वो हेल्प करें और इस तरह से हमारे जो अपने इंडिजिनस प्रॉब्लम्स हैं उसको हम सॉल्व कर सकें। हमारे we can we could develop import substitutes. हमारा इतना ज़्यादा डेफिशिट है, इतना बड़ा गैप है हमारे एक्सपोर्ट्स और इम्पोर्ट के दरमियान, हम उसको फिल फुलफ़िल कर सकते हैं। So we can all do that and we have to do that to uh, improve the economic status of Pakistan, to improve the communities of Pakistan. ये सब हमें करना पड़ेगा। So let's come forward, join hands और हम मिलजुल के काम करें to foster, to promote innovation in Pakistan. Thank you very much.